Hello dear student, welcome back to the channel. तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं micro economics का chapter number 10, that is called law of supply. वो भी one shot में। इस पूरे वीडियो में हम लोग law of supply का एक एक चीज को हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। आपके एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू से law of law of supply is a most important, very very important topics, क्योंकि यहां से हम लिख के दे रहे हैं law of supply से आपको लॉन्ग क्वेश्चन में भी क्वेश्चन मिलेगा, शॉर्ट क्वेश्चन में भी मिलेगा, ऑब्जेक्टिव में भी आपको law of supply से क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। इट इज 100%। हर साल law of supply से क्वेश्चन पूछता है, आप लोगों को भी law of supply से क्वेश्चन पूछेगा। तो चलो आओ इस वीडियो में हम आपको डिटेल में एकदम मक्खन मलाई तरीके से, इतना इजी तरीके से हर एक चीज को हम आपको समझाएंगे, जिससे ये जो law of supply चैप्टर है ना, आपको एकदम हर चीज अच्छा से समझ में आ जाएगा। और जैसा कि क्लास ट्वेल्थ का माइक्रो और micro economics के लिए हम लोग 30 डेज का जो one shot सीरीज लेके आएंगे, जिसमें 15 वीडियो micro economics के ऊपर होगा और 15 वीडियो micro economics के ऊपर होगा। माइक्रो और मैक्रो को 30 वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे, जिससे हम लोगों का इकोनॉमिक्स का 100% सिलेबस हम लोगों का कंप्लीट हो जाएगा और 100% मार्क्स तक हम लोग एग्जाम में स्कोर कर सकते हैं। इससे पहले के वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लो, क्योंकि इससे पहले चैप्टर नंबर 9 तक के one shot वीडियो आप लोगों के लिए हम पहले ही दे चुके हैं। आर्ट्स, Commerce, साइंस किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, सबका इकोनॉमिक्स सेम है। आप चाहे झारखंड बोर्ड के स्टूडेंट हैं या बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आप सभी लोगों का इकोनॉमिक्स सेम है, यूपी बोर्ड का भी सेम है। तो भाई बेझिझक पढ़ो, बिंदास होके पढ़ो और एग्जाम में एकदम बढ़िया नंबर लेकर के आना, ठीक है। और आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना। आप लोग के लिए इतना मेहनत करते हैं, आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हो, थोड़ा सा हम डिमोटिवेट हो जाते हैं, तो आप लोग भी मेरा मदद करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना, ठीक। चलो अब हम लोग बात करते हैं, ये है micro economics chapter number 12, जिसका क्लास 12 चैप्टर नंबर 10, जिसका नाम है law of supply. हाँ, ऐसा हो सकता है कि अगर आपके पास एनसीईआरटी का बुक है तो एनसीईआरटी में चैप्टर वाइज चीजें नहीं दी होती है, एनसीईआरटी में यूनिट वाइज चीजें दी होती है, तो वहां भी law of supply टॉपिक आपको मिलेगा। हम यहाँ जो पढ़ाएंगे हर 100% चीज वहां रहेगा, ठीक है। चलो आओ अब हम लोग सबसे पहले जानते हैं गुरुजी कि आखिरकार क्या होता है supply, what is supply. Simple सा बात समझ लो, सप्लाई का मतलब होता है जब कभी भी कोई भी प्रोड्यूसर किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को बनाया, यानी जब कोई भी प्रोड्यूसर किसी भी प्रोडक्ट को बनाता है, कोई भी सामान को वो बनाता है, तो जो सामान वो बाजार में बेचने के लिए भेजता है वही चीज कहलाता है सप्लाई। सप्लाई का मतलब है कि बाजार में किसी चीज का डिमांड हो रहा है तो उसको बेचने के लिए हम बाजार में सामानों को भेज रहे हैं, तो बाजार में सामानों को भेजना सप्लाई कहलाता है। बहुत स्टूडेंट लोगों को ना सप्लाई और स्टॉक में दिक्कत होता है, तो आप पहले सप्लाई और स्टॉक का रियल मतलब समझ जाओ। सपोज कर लो कि हम कोई सामान बना रहे हैं, सपोज कर लो हम ये कपड़े का प्रोडक्शन कर रहे हैं, किसका प्रोडक्शन? कपड़े का। या ऐसा समझ लो कि सपोज कर लो हम इस पेन का प्रोडक्शन कर रहे हैं। अब सपोज कर लो हम पेन का 1000 पैकेट्स बनाए हैं, ये पेन का मेरे पास कितना पैकेट्स है? 1000 पैकेट है, एक पैकेट नहीं, टोटल समझ लो कितना पैकेट है मेरे यहाँ, 1000 पैकेट। Let me show you, ये मेरे पास वही साइनोसॉफ्टेक का पेन है, तो मान लो मेरे पास ये कंपनी था साइनोसॉफ्टेक का, सपोज कर लो ये जो कंपनी है ना, सपोज कर लो ये 1000 पैकेट बनाया था बेचने के लिए, ठीक। अब इस 1000 पैकेट में से ध्यान से समझना, इस 1000 पैकेट में से सपोज कर लो 800 पैकेट बाजार में भेज दिया बेचने के लिए। 800 पैकेट कहाँ बेचा? बाजार में भेज दिया बेचने के लिए, और 200 पैकेट वो अपने पास रख लिया है, 200 पैकेट अपने पास रखा। अब ध्यान से समझना कि जो पैकेट वो बाजार में भेजा है बेचने के लिए, ये जो पैकेट बाजार में भेजा बेचने के लिए, दैट इज कॉल्ड सप्लाई, इसी को बोलेंगे सप्लाई। और अपने पास जो 200 पैकेट अपने पास जो रख लिया है, वो रख लिया है कि अगर कल को जरूरत होगा तब इसको हम कल को बेचेंगे, या तो फिर जब डिमांड होगा तब हम इसको बेचेंगे, लेकिन अभी अपने पास हम रखे हैं, तो अपने पास जो रखता है वो कहलाता है मेरा स्टॉक। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कोई भी कंपनी अगर किसी चीज का प्रोडक्शन करता है तो जितना क्वांटिटी बाजार में बेचने के लिए भेजता है, बेचने के लिए भेजता है वो होता है सप्लाई, और जो चीज बेचने के लिए अपने पास रख लेता है, जो रख लिया है वो क्या होता है, स्टॉक होता है। आया मेरा बात समझ में? ठीक है। अब देखो यहाँ इसी चीज को यहाँ पे समझाया गया है, इसी चीज को देखो यहाँ पे समझाएं, the quantity of a commodity that is made available in the market for sale at a given time at a certain price is called supply. Supply के लिए एक समय होना चाहिए और समय के साथ साथ उस समय का, उस गुड्स का कॉस्ट होना चाहिए, मतलब प्राइस होना चाहिए। It is also known as fulfilment, और सप्लाई को एक और नाम से पुकारा जाता है फुलफिलमेंट। क्लियर है? आई होप आपको सप्लाई और स्टॉक का मतलब समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग व्हाट इज स्टॉक। तो भाई स्टॉक मतलब बताएं ना, जो सामान अपने पास रखें स्टॉक होता है। देखो वही चीज समझा रहा है, the quantity of a commodity that is available for sale with, with sale with a producer is called stock. एक प्रोड्यूसर अपने पास जो सामान बेचने के लिए रख लेता है वो कहलाता है stock. Stock is the quantity of a commodity that producer keeps for purpose of sale. अपने पास जो सामानों को वो रख लेता है, रख लेता है, दैट इज कॉल्ड स्टॉक। क्या बोलते हैं इसी को? स्टॉक बोलते हैं। क्लियर है? चलो अब स्टॉक और सप्लाई और स्टॉक में डिफरेंस, कई साल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा है, कई बार पूछा है, ठीक है। तो भाई क्या डिफरेंस होता है सप्लाई और क्या डिफरेंस होता है मेरा स्टॉक में? तो भाई देखो there are some differences between supply and stock. हम हमेशा बोलते हैं ना कि कभी भी डिफरेंसेस जब भी पूछेगा आप डिफरेंसेस को हमेशा टेबल में बनाना, जिससे आपको ज्यादा नंबर मिलेगा। तो देखो डिफरेंसेस में सबसे पहले क्या लिखे हैं, यहाँ पे टेबल बना दिए, बेसिस लिखे हैं, ये बेसिस जिसके बेस पे डिफरेंसेस बताएंगे। यहाँ पे सप्लाई का कॉलम है और यहाँ स्टॉक का कॉलम। तो सबसे पहला डिफरेंसेस मीनिंग का, हमेशा किसी भी चीज का डिफरेंस बताओ सबसे पहले मीनिंग लिखना, आपको इसमें नंबर और अच्छा मिलेगा। तो सप्लाई का मतलब बता दिए, जो सामान बाजार में बेचा जाता है सप्लाई है, जो सामान अपने पास रख लिए स्टॉक है। दूसरा टाइम, अच्छा याद रखना सप्लाई के लिए टाइम का होना जरूरी है, क्योंकि जब कभी भी सामान को सप्लाई करेंगे तो एक निश्चित समय में ही करेंगे, तो इसलिए it can be measurable based on time, इसको टाइम में बताया जा सकता है।
स्टॉक को टाइम में बताया नहीं जा सकता है, नहीं बताया जा सकता है ना। स्टॉक देखो, आज अगर हम इस पेन को रखे हैं बेचने के लिए, अगर आज बिका तो ठीक है, नहीं बिका तो कल फिर रहेगा, परसों फिर रहेंगे, नरसों फिर रखेंगे, हमेशा अपने पास स्टॉक को रखे रहेंगे। लेकिन जो सप्लाई होता है वो सप्लाई एक निश्चित समय पे किया जाता है, ठीक है। और आगे आते हैं हम लोग, हम्म, आगे आते हैं हम लोग डिपेंडेंट यानी निर्भरता, कौन किस पे डिपेंड करता है। तो याद रखना सप्लाई स्टॉक पे डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि जितना ज्यादा हम लोगों के पास स्टॉक रहेगा हम उतना ज्यादा उसका सप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो सप्लाई जो है ये मेरा डिपेंड करता है प्रोडक्शन पे। हम जितना प्रोडक्शन करेंगे, हम क्या करेंगे, जितना प्रोडक्शन होगा मेरा उतना ही ज्यादा हम सप्लाई को कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लो कि हम ये 1000 पैकेट बनाए थे तो 800 पैकेट भेज दिए थे, 200 रखे थे। अगर कल को हम 10,000 पैकेट बनाएंगे तो हम सप्लाई को और बढ़ा देंगे। तो सप्लाई डिपेंड करता है आपका प्रोडक्ट पे, प्रोडक्शन पे, प्रोडक्शन का जो लेवल है उस पर डिपेंड करता है। और जबकि मेरा जो ये, स्टॉक जो है वो डिपेंड करता है सप्लाई पे, ठीक है। गुरुजी देखो समझो हम क्या समझाना चाह रहे हैं। हम बोल रहे हैं कि जितना ज़्यादा हम लोग प्रोडक्ट करेंगे, जितना ज़्यादा हम लोगों का प्रोडक्शन होगा उतना ही ज़्यादा हम चीज़ों का सप्लाई करेंगे, और जितना ज़्यादा गुड्स का सप्लाई करेंगे उतना ही ज़्यादा अपने पास क्या रखेंगे, स्टॉक हम रख सकते हैं। आ गया समझ में? इस तरीके से पैटर्न में इसको समझ लो, you can never forget in your life, आप इसको जीवन में कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग कि फैक्टर अफेक्टिंग सप्लाई। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आखिरकार कौन कौन सा ऐसा चीज है जिससे मेरा सप्लाई इफेक्ट होता है, और ये कई बार एग्जाम में पूछा है। इसको ऐसे भी पूछ, पूछा जाता है कि how can you measure the quantity of supply, आप सप्लाई के क्वांटिटी को कैसे मेजर करोगे। या ऐसे भी पूछ सकता है कि कौन कौन सा ऐसा फैक्टर है जो सप्लाई को इफेक्ट करता है। सप्लाई को इफेक्ट करने का मतलब है ऐसा क्या होगा जिससे या तो आपका सप्लाई बढ़ जाएगा या आपका सप्लाई घट जाएगा। तो भाई ऐसा कई सारा रीजन है जिसके वजह से या तो आपका सप्लाई बढ़ जाएगा या आपका सप्लाई घट जाएगा, ठीक है। उसी को हम लोग बोलते हैं factors which affecting the quantity of supply. अब देखो भाई कौन कौन सा चीज ऐसा फैक्टर है जो सप्लाई को इफेक्ट करेगा मेरा, कौन कौन सा ऐसा फैक्टर है जो सप्लाई को इफेक्ट करेगा। देखो सबसे पहला factor price of a commodity, किसी भी गुड्स का प्राइस सप्लाई को इफेक्ट करेगा। और पता है प्राइस और सप्लाई में पॉजिटिव रिलेशन होता है, अभी हम समझाएंगे। इसके बाद price of a substitute goods जो होगा मेरा उसका इफेक्ट करेगा। Prices of means of production, production करने का जो रिसोर्सेस है उससे इफेक्ट होगा। टेक्निकल लेवल, आप किस तरीके से कौन सा टेक्नोलॉजी से प्रोडक्शन कर रहे हैं वो इफेक्ट करेगा। नंबर ऑफ फार्म्स, स्पेलिंग गलत लिखा गया है, number of farms in the market, market में जो भी फार्म्स का नंबर्स है उस पर डिपेंड होगा। अगर फार्म्स कम है तो सप्लाई कम होगा, फार्म्स ज्यादा है तो सप्लाई ज्यादा होगा। ऑब्जेक्टिव ऑफ फार्म, फार्म किस ऑब्जेक्टिव से काम कर रहा है, possibility of price change in the future, और लास्ट में गवर्नमेंट पॉलिसी, सरकारी नीति। गवर्नमेंट पॉलिसी भी सप्लाई को बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है। ठीक है, आगे अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, और सॉरी कुछ कुछ और छोटा छोटा चीज है, इसके बाद law of supply पे आएंगे। सबसे पहला आते हैं सप्लाई फंक्शन क्या है। देखो सप्लाई फंक्शन को समझना, ये जो भी फैक्टर्स है जो किसको इफेक्ट करता है, सप्लाई को। सप्लाई फंक्शन का मतलब क्या है, फंक्शन मतलब हम हमेशा बताते हैं रिलेशन, फंक्शन मतलब संबंध। तो मेरा जो भी गुड्स का सप्लाई है, मेरा गुड्स का क्या है, जो भी सप्लाई है, और इस सप्लाई को इफेक्ट करने वाला ये जितने भी फंक्शंस हैं, सप्लाई और सप्लाई को इफेक्ट करने वाला ये जितने भी फैक्टर्स हैं, इन दोनों के बीच रिलेशन, इन दोनों के बीच रिलेशन, इन दोनों के बीच के रिलेशन को ही हम लोग बोलते हैं आपका प्रोडक्ट, इन दोनों के रिलेशन को ही बोलते हैं हम लोग सप्लाई फंक्शन। समझ में आया? क्वांटिटी सप्लाई जो किए हैं वो सप्लाई और सप्लाई को इफेक्ट करने वाला ये जितने भी फैक्टर्स हैं, इन लोग के बीच रिलेशन, रिलेशन को ही हम लोग बोलते हैं आपका सप्लाई फंक्शन। इसी को बोलते हैं supply function. Is it clear गुरुजी? आ गया आप लोगों को मेरा बात समझ में? कोई दिक्कत नहीं है ना? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हो गया सप्लाई फंक्शन। अब आते हैं व्हाट इज इंडिविजुअल सप्लाई और and what is market supply. Individual supply और मार्केट सप्लाई ध्यान से समझना। कभी भी अगर किसी एक प्रोड्यूसर का सप्लाई को हम लोग जान रहे हैं कि एक प्रोड्यूसर है, वो प्रोड्यूसर कितना सप्लाई किया, एक फार्म है वो फार्म कितना सप्लाई किया, एक प्रोड्यूसर एक फार्म के सप्लाई को इंडिविजुअल सप्लाई बोलते हैं। और उसी के जगह दो या दो से अधिक प्रोड्यूसर या दो या दो से अधिक फार्म, इन सभी का सप्लाई को जब जोड़ देंगे तो ये कहलाएगा पूरे मार्केट का सप्लाई। ठीक है, जैसे अगर मान लो एक प्रोड्यूसर है ए, अब मान लो ये जो ए प्रोड्यूसर है ये जितने भी गुड्स का सप्लाई किया है मार्केट में, जितने भी चीजों का सप्लाई किया, एक आदमी का सप्लाई है तो इसी को हम लोग बोलेंगे इंडिविजुअल सप्लाई। उसी के जगह अगर दो या दो से अधिक लोगों का, दो या दो से अधिक फार्म का, जैसे फार्म ए हो गया, फार्म बी हो गया, फार्म सी हो गया, इन सब का जो सप्लाई होगा, इन सब का जो सप्लाई होगा, इसी सप्लाई को हम लोग जोड़, इसी सप्लाई को हम लोग क्या बोलेंगे, बोलेंगे मार्केट सप्लाई। है समझ में? ठीक है, ये तो बहुत सिंपल है। चलो आगे आते हैं, नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, सप्लाई कर्व क्या होता है। तो देखो सप्लाई कर्व का मतलब होता है एक ऐसा कर्व जो सप्लाई के बारे में हमको बताता है कि सप्लाई कैसे इंक्रीज हो रहा है या कैसे डिक्रीज हो रहा है। जैसे हम आपको बोले कि सपोज कर लो हम लोग इस तरीके से एक कर्व बनाए हैं, देखो इस तरीके से सपोज कर लो हम लोग एक कर्व बनाए हैं, हम आगे आप लोग को समझाएंगे अभी।
प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस के बढ़ने के साथ साथ सप्लाई बढ़ रहा है। तो ये जो कर्व है ये है एस, एस का मतलब होता है सप्लाई, ये मेरा सप्लाई कर्व है, ठीक है। और सप्लाई टेबल क्या होता है? सप्लाई टेबल का मतलब होता है इस तरीके से जो हम लोग टेबल बनाते हैं, एक टेबल में यहाँ पे दिखाएंगे प्राइस, यहाँ दिखाएंगे सप्लाई। प्राइस 1 2 3 4 था, प्राइस बढ़ रहा है तो सप्लाई भी देखो मेरा लगभग मेरा सप्लाई भी बढ़ने लगा। तो इस टेबल को बोलते हैं सप्लाई टेबल, जो ये बताता है कि कब और किस तरीके से प्राइस के चेंज होने से सप्लाई चेंज हुआ। और इसी टेबल को जब हम लोग ग्राफ में दिखाते हैं तो ग्राफ में ये जो सप्लाई का पॉइंट बनता है यही मेरा कहलाता है सप्लाई कर्व। हम आगे अभी इसके तुरंत बाद आप लोगों को ड्राइंग में हम अभी समझाएंगे, ठीक। अभी बस आप लोग लिख लो, लिख लिए, ठीक है। चलो आगे अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज में, law of supply. स्टार बना के इसलिए लिखे हैं क्योंकि इसको समझाना है। अब पहले मेरा बात सुन लो, law of supply क्या होता है अच्छा से समझना। Law of supply is generally refer to the positive relation between the price of commodity and supply of commodity. It means when price of the commodity will increases then supply will be increases, and if price of commodity decreases then supply will be decreases. इसका मतलब सिंपल बोल रहे हैं कि किसी भी गुड्स का सप्लाई जो है उस गुड्स के प्राइस पे, गुड्स के प्राइस और सप्लाई के बीच पॉजिटिव रिलेशन होता है। क्योंकि जब कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ता है तो उसका सप्लाई भी बढ़ा दिया जाता है, जब उस गुड्स का प्राइस घटता है तो उसका सप्लाई भी घटा दिया जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि जो प्रोड्यूसर गुड्स एंड सर्विसेज को बना रहा है वो यही चाहता है कि वो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाए। अब उसको ज्यादा प्रॉफिट तभी मिलेगा जब गुड्स का प्राइस बढ़ेगा। तो जब वो देखता है कि मार्केट में इस गुड्स का प्राइस बढ़ गया तो वो उसका सप्लाई को बढ़ा देता है, और जब वो देखता है कि मार्केट में गुड्स का प्राइस घट गया है तो वो सप्लाई को भी कम कर देता है। जैसे मान लो कि ये जो साइनोसॉफ्टेक का पेन है मेरा, इस हम इसको बना के बेच रहे हैं, इस साइनोसॉफ्टेक का पेन बाजार में 3 रुपया है। तब हमको ये पता चलेगा कि इस पेन का कीमत 5 रुपया हो गया। देखो पहले 3 रुपया था, अब कीमत कितना हो गया, 5 रुपया, प्राइस बढ़ गया, तो हम तुरंत इसका सप्लाई को भी बढ़ा देंगे। जैसे ही इसका प्राइस कम हो जाएगा हम सप्लाई को भी कम कर देंगे, क्योंकि अगर प्राइस बढ़ा हम सप्लाई बढ़ाएं तो प्रॉफिट ज्यादा कमाएंगे, और अगर प्राइस कम हो गया सप्लाई भी कम कर दिए तो लॉस का चांसेस कम हो जाएगा। इसीलिए प्राइस और सप्लाई के बीच पॉजिटिव रिलेशन होता है। लॉ ऑफ डिमांड में क्या सिखाए थे? लॉ ऑफ डिमांड उल्टा होता है। लॉ ऑफ डिमांड क्या बताता है कि गुड्स का प्राइस और उसके सॉरी गुड्स का प्राइस और उसके डिमांड के बीच नेगेटिव रिलेशन होता है। जब कभी भी किसी गुड्स का प्राइस बढ़ता है तो डिमांड घट जाता है, और जब उस गुड्स का प्राइस घटता है तो डिमांड बढ़ जाता है। लेकिन सप्लाई उल्टा है, सप्लाई प्राइस और सप्लाई में पॉजिटिव रिलेशन, प्राइस बढ़ा सप्लाई बढ़ा, प्राइस घटा सप्लाई घटा। क्लियर है? इसी चीज को देखो हम यहाँ पे अभी आप लोगों को समझाए हैं, वही चीज है यहाँ पे law of supply के बारे में देखना, वही चीज लिखे हैं।
एक मिनट, थोड़ा ज्यादा ऊपर चला गया। Law of supply में देखो वही लिखे हैं, the law of supply state the positive relation between the price of goods and supply. Price और सप्लाई के बीच कैसा रिलेशन बताता है? Positive. When the price of a commodity increases, its supply increases. जब प्राइस बढ़ा सप्लाई बढ़ गया। ऑन द अदर हैंड, दूसरे side, when the price of the commodity decreases, its supply also decreases. जब प्राइस घट गया तो सप्लाई भी घटा देते। This is the reason why the slope of the supply curve is climbing towards from left to right. यही कारण है कि जो प्रोडक्ट, जो, अ, प्रो-, जो हम लोग का सप्लाई कर्व है वो ऊपर की ओर भागता है। किसकी ओर? ऊपर की ओर भागता है। अभी हम समझाएंगे इसको। जनरलिटी यानी कि सामान्य तौर पे any producer supplies goods with the aim of earning profit. हर प्रोड्यूसर प्रॉफिट कमाने के उद्देश्य से ही गुड्स को बेचता है। As the price of commodity increases, और जैसे ही गुड्स का प्राइस बढ़ता है the quantity supply also increases, तो प्रोड्यूसर उसके क्वांटिटी को बढ़ा देता है, और जैसे ही उस गुड्स का प्राइस घट जाता है तो उसका सप्लाई को भी क्या किया जाता है, घटा दिया जाता है। क्लियर है? इसका मतलब है कि एक जो गुड्स है उस गुड्स का पूरा तरीके से सप्लाई जो है उसके प्राइस पे डिपेंड करता है, इसलिए सब फॉर्मूला होता है supply is equal to price. ठीक है, और पता है किसी भी गुड्स का कीमत कहाँ तय होता है? किसी भी गुड्स का कीमत वहां तय होता है जहां डिमांड और सप्लाई एक दूसरे को काटे। जहां डिमांड और सप्लाई एक दूसरे को काटे वहीं प्राइस तय होता है। इसके बाद जो हम आप लोग का मार्केटिंग चैप्टर पढ़ाएंगे ना, तब हम आप लोगों को बताएंगे कि कीमत का निर्धारण कैसे होता है। ठीक है, अब देखो इसी चीज को एक टेबल से बना दिए। यहां लिखे हैं प्राइस ऑफ गुड्स एक्स और यहां उसका सप्लाई का क्वांटिटी। जब प्राइस मेरा देखो क्या था, एक रुपया था तो चार पीस सप्लाई करते थे, प्राइस दो रुपया हो गया तो सप्लाई आठ हो गया, प्राइस तीन हो गया तो सप्लाई बारह, प्राइस चार हो गया तो सप्लाई सोलह, प्राइस पांच हो गया तो सप्लाई बीस। यानी जैसे जैसे मेरा प्राइस बढ़ा है वैसे वैसे मेरा क्वांटिटी ऑफ सप्लाई भी क्या हुआ है, बढ़ गया है। इसी चीज को अभी हम लोग देखो एक ग्राफ का सहायता से अभी हम लोग इसको दिखाते हैं। ठीक है, चलो यहाँ बनाया जाए, अच्छा से समझना, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। जीरो हो गया, एक्स हो गया, ये हो गया वाई। सपोज कर लो, चलो हम लोग यहाँ पे <clears throat> एक्स एक्सिस पे हम लोग रख रहे हैं गुड्स का प्राइस को, इसको रख रहे हैं प्राइस, और यहां रख रहे हैं इस गुड्स का सप्लाई को। ठीक, अब मान लो कि प्राइस क्या है, हम्म, प्राइस क्या है, सबसे पहला प्राइस है आपका एक रुपया, दो रुपया, तीन रुपया, चार रुपया, पांच रुपया, एक रुपया, दो रुपया, तीन रुपया, चार रुपया, पांच रुपया। और ये कितना है सप्लाई, चार रुपया हो गया, आठ रुपया हो गया, बारह रुपया, सोलह रुपया, बीस रुपया। ठीक है, चार रुपया हो गया, आठ रुपया हो गया, बारह रुपया हो गया, सोलह रुपया हो गया और बीस दिखा दिए। अब चलो इन सबको आपस में मिलाओ, क्या करो, आपस में मिलाओ। चलो मिलाते हैं।
जब प्राइस एक था तो सप्लाई चार था, देखो प्राइस एक सप्लाई चार, इन दोनों को आपस में इस तरीके से मिला दो, मिला दिए। इसके बाद प्राइस दो हो गया तो सप्लाई आठ हो गया, प्राइस बढ़ रहा है सप्लाई भी बढ़ रहा है, इन दोनों को मिला दो, यहाँ मिल जाएगा। इसके बाद बारह हो गया, इसके बाद बारह हो गया तो कितना हो गया, ये तीन हो गया। इसके बाद सोलह हो गया तो कितना हो गया, चार हो गया। इसके बाद बीस हो गया तो कितना हो गया, पांच हो गया तो कितना हो गया, बीस। अब ये जो लकीर है इन सबको सीधा सीधा बीचों बीच काट देना इस तरीके। ये जो कर्व काटा है यही कहलाता है एस। एस का मतलब होता है सप्लाई। देखो यही तो हमको सप्लाई कर्व बता रहा है कि जैसे जैसे किसी गुड्स का प्राइस बढ़ रहा है, देखो प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, तो प्राइस बढ़ने के साथ साथ सप्लाई बढ़ रहा है। या ऐसे बोल दो कि जब प्राइस घटेगा तो उसका सप्लाई भी घटेगा, ठीक है। इसी चीज को हम लोग बोलते हैं सप्लाई टेबल और इसी चीज को हम लोग बोलते हैं सप्लाई कर्व। ये जो कर्व एस एस गया है ना, इसी को बोला जाता है सप्लाई कर्व। आया समझ में? आई होप आपको ध्यान से देखो समझ में आ गया है। कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है? ठीक है, चलो अच्छा से स्क्रीनशॉट लो और एज इट इज कॉपी में नोट डाउन करके रखना, क्योंकि इस चैप्टर से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेगा। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसके बाद state the assumptions of supply, law of supply, most important assumptions of law of supply. अच्छा बच्चा, हम अभी आपको क्या बताएं, हम ये बोले ना कि अगर कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई घटेगा, ओह सॉरी, किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगा, किसी भी गुड्स का प्राइस घटेगा तो सप्लाई घटेगा। लेकिन हमेशा ये नियम लागू नहीं होगा। आदमी बोलता है कि देखो अगर बारिश होगा ना तो तुम भीगेगा। नहीं भाई, बारिश होने से हम कैसे भीगेंगे? बारिश होने से हम तभी भीगेंगे जब हम बारिश में जाएंगे। जब हम बारिश में जाएंगे ही नहीं तो भीगेंगे कहाँ? जैसे अभी जो हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, अभी बाहर में बारिश हो रहा है, ठीक है, झारखंड में दो दिन से बारिश हो रहा है। अब जो बारिश हो रहा है, हम तो भाई घर के अंदर में है मेरा। अब अगर हम मेरे घर के अंदर में हैं और बारिश हो रहा है तो होने दो, बारिश होने से हम थोड़ी भीगेंगे। हम भीगेंगे कब? जब हम बारिश में जाएंगे। जब हम बारिश में जाएंगे ही नहीं तो बारिश में भीगेंगे नहीं। यानी बारिश में भीगने का कंडीशन है कि हमको बारिश में जाना होगा। सेम वैसे जब हम ये बोल रहे हैं कि गुड्स का प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगा, प्राइस घटेगा तो सप्लाई घटेगा, हाँ सही है, लेकिन हमेशा ऐसा हो ये जरूरी नहीं है। law of supply तभी लागू होगा जब ये सब होगा। इसी को बोला जाता है एजम्पशन। ऐसा होगा तब जाके law of supply लागू होगा। है समझ में? चलो तो law of supply लागू होने का क्या क्या मेरा एजम्पशन होता है, ध्यान से समझना। सबसे पहला मेरा एजम्पशन क्या होगा? सबसे पहला, सबसे पहला assumption, there should be no change in the level of buyers and sellers market. यानी मार्केट में जो भी बायर और सेलर है उनका जो लेवल है, इनकम लेवल, खासकर कौन सा level? Income level. Income level में कोई चेंजेस नहीं आना चाहिए। There should be no change in the price of substitute goods. Substitute goods का प्राइस में कोई चेंजेस नहीं आना चाहिए। The price of means of production should be remain constant. यानी प्रोडक्शन करने के लिए हम लोग जो भी इनपुट दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, जो भी इनपुट दे रहे हैं उसके प्राइस में कोई चेंजेस नहीं आना चाहिए।
Level of technical knowledge should be remain constant, यानी प्रोडक्शन करने के लिए हम जिस तरीके से प्रोडक्शन कर रहे हैं वैसे ही करें। अगर हम लेबर इंसेंटिव टेक्निक से प्रोडक्शन कर रहे हैं तो करें, या हम कैपिटल इंसेंटिव टेक्निक से प्रोडक्शन कर रहे हैं तो करें। इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 2 में हम आप लोगों को ये सब के बारे में पढ़ाए हैं, ठीक है। आगे और, और भी रीजंस है। There should be no change in government policy. भाई सरकारी नियम में कोई चेंजेस आना नहीं चाहिए, क्योंकि कई बार गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज होने की वजह से सप्लाई में उसका इफेक्ट पड़ता है, हमेशा पड़ता है। There should be no change in the, in the taste, habits, fashions etcetera of buyer and seller. Buyer and seller का फैशन सब में कोई चेंजेस नहीं आना चाहिए। ये सब होगा तब मेरा law of supply लागू होगा। आगे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, write the reasons in increasing in supply. भाई मेरा सप्लाई बढ़ रहा है, ऐसा कौन कौन सा रीजन है जिसके वजह से मेरा सप्लाई बढ़ेगा? तो लिख रहे हैं following are the main reasons in increase in supply. Supply बढ़ने का मेरा मेन रीजन क्या क्या होगा, मतलब क्या ऐसे होगा जिससे हम जितना पहले सप्लाई करते थे अब उससे ज्यादा सप्लाई कर रहे हैं। तो सप्लाई में इंक्रीज होने का रीजन, सबसे बड़ा reason increase the, the technology of production. अगर प्रोडक्शन करने का टेक्नोलॉजी को हम बढ़ा देंगे, सपोज कर लो पहले हम प्रोडक्शन, सपोज हम पहले कपड़ा बनाते थे और कपड़ा बनाने के लिए हम पैर से जो चलने वाला मशीन होता है ना, कड़ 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 सिलाई, वो मशीन रखें। अब कपड़ा बनाने के लिए अगर वो मशीन रखे हैं तो प्रोडक्शन तो कम होगा, सप्लाई कम होगा। अब हम उन मशीनों को हटा के उसकी जगह कपड़ा बनाने के लिए बड़ा मशीन लगाएं, 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख, 20-20 लाख, 50-50 लाख का मशीन लगाएं। अब वो मशीन तो एक दिन में हजार हजार कपड़ा छाप देगा। पहले एक दो कपड़ा बनता था और अभी हजार हजार कपड़ा बनेगा, तो हजार हजार कपड़ा सप्लाई करेंगे। तो अगर मेरा टेक्नोलॉजी बढ़ा तो मेरा सप्लाई बढ़ जाएगा। इसके बाद when the price of substitute goods decrease, तब होगा डिक्रीज इन कॉस्ट। अगर कॉस्ट घटेगा तो हम सप्लाई बढ़ा देंगे, प्रोडक्शन बढ़ा देंगे। Increase in the price of related commodity, अगर उस गुड्स का प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, मार्केट में गुड्स का क्या इंक्रीज हो जाएगा, प्राइस, तो हम सप्लाई बढ़ा देंगे। Increase in the number of industries and farm, अगर मार्केट में फार्म्स बढ़ जाएगा तो सप्लाई बढ़ जाएगा। When the price of likely to be decrease in nearest future, अगर नियर फ्यूचर में आपको लगता है कि उस गुड्स का प्राइस कम होगा तो अब अभी ये सप्लाई कर देना उसका। Increase in the number of industry हो गया, ये भी हो गया। On the objective of the producer to earn profit, अगर प्रोड्यूसर का अधिक प्रॉफिट कमाना होगा तो सप्लाई ज्यादा करेगा। रिडक्शन इन गवर्नमेंट टैक्सेस, अगर सरकार गवर्नमेंट टैक्स, गवर्नमेंट टैक्स को कम कर देगा तो मेरा सप्लाई बढ़ जाएगा। ऑन इंक्रीज इन ग्रांट्स, अगर सरकार ग्रांट्स ज्यादा देगा, ग्रांट्स मतलब होता है एक तरीके का आपका सब्सिडियरी, सब्सिडियरी सरकार ज्यादा देगा तो मेरा क्या होगा, मेरा आपका सप्लाई भी बढ़ा देंगे। ठीक, एक और क्वेश्चन पूछेगा डिक्रीज, ऐसा क्या होगा जिससे मेरा सप्लाई डिक्रीज होगा? Means the mention the reasons for decreasing in supply, ऐसा क्या होगा जिससे मेरा सप्लाई क्या होगा, डिक्रीज होगा। देखो हम एक शॉर्टकट तरीका समझा दे रहे हैं आप लोग को। अगर आपको ये जो भी रीजन है मेरा सप्लाई इंक्रीज होने का, अगर आपका सप्लाई इंक्रीज होने का ये रीजन अगर आप याद कर लिए कि भाई किसी भी गुड्स का सप्लाई बढ़ने का ये रीजन है, ये रीजन, ये रीजन है क्या होने का, सप्लाई बढ़ने का, तो ये जो भी सप्लाई बढ़ने का मेरा जितना भी रीजन है, जस्ट इसका उल्टा, जस्ट इसका उल्टा होगा सप्लाई डिक्रीज होने का रीजन। जैसे देखो समझाते हैं, अगर increase in the technology of production, अगर टेक्नोलॉजी बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगा, उसी के जगह इंक्रीज के जगह अगर डिक्रीज हो गया, इंक्रीज के जगह क्या हो गया, डिक्रीजिंग हो गया, decreasing the technology of production, अगर प्रोडक्शन करने का टेक्नोलॉजी घट जाएगा तो सप्लाई भी घट जाएगा। इसके बाद when the price of substitute goods decrease, इसके जगह when the price of substitute goods increase तो सप्लाई घट जाएगा। डिक्रीज इन कॉस्ट, इसके जगह लिख देना इंक्रीज इन कॉस्ट, अगर कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगा तो मेरा सप्लाई टपाक से कम हो जाएगा। ठीक है, देखो हम भी जब आगे समझाए हैं ना, जस्ट इसका अपोजिट वाले को समझाए, देखना, देखो हम सेम यही चीज लिखे हैं, बस इसका अपोजिट करके लिखे हैं। देखो when there is a deficiency in production cost, substitute goods का प्राइस इंक्रीज हो गया, कॉस्ट इंक्रीज हो गया, है ना। आपको एक याद रखना, वो याद कर लेना, ये अपने आप याद हो जाएगा। ठीक है, चलो अगर फिर भी स्क्रीनशॉट चाहिए तो हम दिखा दे रहे हैं, स्क्रीनशॉट लेकर के लिख लेना, ये डिक्रीज होने का रीजन है। चलो आगे बढ़ते हैं, next point, extension, extension and construction of supply. पता है इस पूरे चैप्टर में सबसे ज्यादा स्टूडेंट को यही टॉपिक में दिक-, दिक्कत होता है, एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई और कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई क्या होता है। देखो ध्यान से समझना, हम बता दे रहे हैं। जब कभी भी किसी भी गुड्स के प्राइस में चेंज होने के कारण, ध्यान से सुनना, किसी भी गुड्स के प्राइस में चेंज होने के वजह से उसके सप्लाई में जो चेंजेस आ गया, इसमें चेंज होने की वजह से प्राइस में, गुड्स के प्राइस में चेंज होने की वजह से उसके सप्लाई में जो चेंज आता है, इसी को हम लोग एक्सटेंशन इन सप्लाई या कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई बोलेंगे। नॉर्मली क्या होता है, जब कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ गया, क्या बढ़ गया, प्राइस, प्राइस इंक्रीज होने से सप्लाई इंक्रीज हो गया, तो इसको बोलते हैं एक्सटेंशन। क्या बोलते हैं, एक्सटेंशन या एक्सपेंशन, इसको बोला जाता है विस्तार होना। प्राइस बढ़ गया, मेरा सप्लाई भी बढ़ गया, इसी को बोलते हैं एक्सटेंशन इन सप्लाई। दूसरी ओर अगर उस गुड्स का प्राइस घट गया तो प्राइस घटने से हम सप्लाई भी कम कर दिए। देखो प्राइस बढ़ा, सप्लाई बढ़ा, ये कहलाता है मेरा एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई। प्राइस घटा, सप्लाई घटा, ये कहलाता है मेरा कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई। सिंपल बात है, प्राइस में चेंज होने की वजह से सप्लाई में जो चेंज आता है उसी को कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई या आपका इंटेंशन एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई बोलेंगे। प्राइस बढ़ा सप्लाई बढ़ा, एक्सटेंशन इन सप्लाई, प्राइस घटा सप्लाई घटा, कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई। देखो वही चीज बोल रहे हैं, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल, अगर अन्य चीज इक्वल रहेगा, अन्य चीज मतलब प्राइस को छोड़ के, प्राइस को छोड़ के बाकी जो भी चीज सप्लाई को इफेक्ट करेगा, अभी बताए थे ना ऊपर कौन कौन सा चीज प्राइस को इफेक्ट करेगा, सब चीज बस प्राइस को छोड़ करके। Uh, when other things being equal, when the supply of commodity changes, uh, only when its supply in when only when its price changes, then it called expansion of supply or construction of supply। ठीक, अब हम समझाए ना एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई का मतलब क्या बोले कि जब प्राइस बढ़ा, प्राइस बढ़ने से सप्लाई बढ़ गया। तो देखो वही बोल रहा है when other things being remain the same, अगर अन्य चीज सेम है, when the supply or supply becomes more as a result of increasing the price, यानी जब कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़ने के वजह से, प्राइस बढ़ने के वजह से उस गुड्स का जो सप्लाई है उस गुड्स का सप्लाई को भी बढ़ा दिया गया, तो ये कहलाता है एक्सटेंशन इन सप्लाई। इसी का उल्टा, अगर मान लो प्राइस कम हो जाता, प्राइस कम होने की वजह से सप्लाई भी कम हो जाता, तो ये कहलाता मेरा कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई। आया समझ में गुरुजी? देखो अब एक्सटेंशन इन सप्लाई को समझा रहे। फॉर एग्जांपल मान लो when the cost of the pen is rupees one, अगर एक पेन का कीमत एक रुपया था, then ten pens are supplied, तो हम दस पेन का सप्लाई करते थे। उ-, उसी जगह if the price increases rupees five, और जब प्राइस बढ़ के पाँच हो गया, तो जब प्राइस बढ़ा तो सप्लाई भी हम बढ़ा के कितना कर दिए, पचास कर दिए। तो देखो ये मेरा सप्लाई में चेंज आया, किसके चेंज होने के वजह से, प्राइस में चेंज होने के वजह से, तो यही कहलाता है एक्सटेंशन या एक्सपेंशन इन सप्लाई। ठीक है, देखो इसी चीज को यहाँ पे हम लोग एक टेबल के थ्रू कर दिए हैं। जब पेन का कीमत एक रुपया था तो सप्लाई दस क्वांटिटी था, जब पेन का कीमत पांच हो गया तो सप्लाई कितना हो गया, पचास। इसी को हम लोग बोलते हैं आपका एक्सटेंशन इन सप्लाई। देखो ड्राइंग से समझा रहे, जीरो हो गया, एक्स हो गया, वाई। चलो यहाँ पे देखेंगे प्राइस को, जब प्राइस एक था तो सप्लाई दस था, सपोज कर लो यहाँ मान लेते हैं ये हो गया एक तो सप्लाई दस। अब प्राइस कितना हो गया पाँच, सपोज कर लो यहाँ पाँच है तो सप्लाई बढ़ के हो गया पचास, सपोज कर लो पचास यहाँ है। इन दोनों को आपस में क्या करेंगे, यहाँ इन दोनों को आपस में मिला देंगे, मिला दिए, हो गया। अब यहाँ देखो पहले यहाँ था, एक मिनट थोड़ा सा ड्राइंग गंदा बन गया, एक और पाँच है ना, एक मिनट, हाँ एक मिनट देना हमको, ठीक, एक थोड़ा नज़दीक आएगा ना, सपोज कर लो एक यहाँ था, ठीक, इसके बाद सपोज कर लो यहाँ पाँच हो गया और ये यहाँ हो गया पचास हो गया। अब इसी चीज को, ये जो लकीर है, अब इसको आपस में हम लोग मिला देते हैं। चलो ओहो मिला दिए, ये सप्लाई हो गया, ये सप्लाई, यहाँ एक पॉइंट मिला और यहाँ एक पॉइंट। तो देखो पहले सप्लाई मेरा कहाँ होता था, पहले सप्लाई मेरा कहाँ होता था, पहले सप्लाई मेरा यहाँ होता था, ये देखो यहाँ, यहाँ, अब सप्लाई बढ़ के यहाँ हो गया। तो ये देखो यहाँ से यहाँ ये जो सप्लाई मेरा बढ़ा है, यहाँ से यहाँ ये जो सप्लाई मेरा बढ़ा है, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटेंशन इन सप्लाई। क्या बोलेंगे इसको, एक्सटेंशन इन सप्लाई। देखो अभी इसको हम नीचे भी समझा रहे हैं, हो गया यहाँ। देखो इसी चीज को देखो अभी ग्राफ से समझाए हैं। देखो देखो पहले एक में दस था, फिर पांच में पचास हो गया। पहले पहले जो है मेरा सप्लाई कहाँ होता था, यहाँ होता था, और अब प्राइस बढ़ने की वजह से सप्लाई यहाँ हो गया। तो यहाँ से यहाँ ये जो से जो इंक्रीज हुआ है, ये जो इंक्रीज हुआ है, इसी को बोलते हैं extension of extension of supply. ठीक है, इसी चीज को देखो आप जस्ट इसका उल्टा, कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई क्या होता है। कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई का मतलब होता है उल्टा हो गया। उल्टा क्या हुआ गुरुजी, उल्टा ये हो गया कि जब कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस कम हुआ तो प्राइस कम होने के वजह से हम लोग उसका सप्लाई को भी कम कर दिए, तो ये कहलाता है मेरा कंस्ट्रक्शन ऑफ सप्लाई। ठीक है, जैसे जब पहले पेन का कीमत पांच रुपया था तो सप्लाई उसी का उल्टा, एक्सटेंशन का जस्ट उल्टा, जब प्राइस पांच रुपया था तो सपोज कर लो सप्लाई करते थे पचास यूनिट, पचास यूनिट पेन बेचते थे। अब प्राइस घट के जब एक रुपया हो गया तो सप्लाई को घटा के कर दिए दस रुपया। तो वहां ऊपर जो ड्राइंग बना था सेम उसका उल्टा ड्राइंग यहां मेरा बनेगा। सेम उसका कैसा ड्राइंग बनेगा मेरा, सेम उसका उल्टा ड्राइंग बनेगा, सेम उसका उल्टा ड्राइंग। ठीक है, देखो सेम वही चीज है, पचास में पांच में पचास था, एक में दस हो गया, सेम उसका उल्टा ड्राइंग। देखो भाई साहब नीचे गिर गया, वहां टोए ऊपर भागा था और यहाँ क्या हो गया, टोए नीचे हो गया। पहले पचास में पांच था तो पचास बेचते थे, यानी कि यहाँ बेचते थे पहले, फिर जब कीमत घट के एक रुपया हो गया तो सप्लाई दस हो गया, पहले यहाँ था अब ये यहाँ हो गया, ऊपर से नीचे आ गया, और फिर ये क्या हो गया, टिश घट गया। यानी कीमत बढ़ने से सप्लाई कर्व, अगर मतलब कि एक्सटेंशन होने से सप्लाई कर्व ऊपर भागता है और कंस्ट्रक्शन होने से सप्लाई कर्व नीचे आता है। ठीक है, याद रखना। अब ये तो था प्राइस के वजह से ना, एक और रीजन होता है जिसको बोलते हैं शिफ्ट इन सप्लाई और increase and decrease in supply. अब देखो बहुत स्टूडेंट ना सबसे ज्यादा यही कंफ्यूज होगा कि भाई इंक्रीज इन सप्लाई और डिक्रीज इन सप्लाई क्या होता है। देखो हम पहले समझा रहे हैं, पहले रुको एक दो मिनट पहले मेरे बातों को सुनो और एज इट इज इसको पहले कॉपी में नोट डाउन करो। देखो याद रखना, जब कभी भी किसी भी गुड्स का प्राइस में चेंज आ रहा है, इसमें चेंज आ रहा है गुरुजी प्राइस में, तो प्राइस में चेंज आने के वजह से या तो फिर प्राइस में चेंज आने के वजह से या तो मेरा प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, प्राइस इंक्रीज हो गया, या मेरा प्राइस क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो नॉर्मली क्या होगा, जब प्राइस मेरा इंक्रीज होगा तो मेरा सप्लाई भी क्या होगा, मेरा सप्लाई भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक। और दूसरी ओर अगर मेरा प्राइस डिक्रीज हो गया तो मेरा सप्लाई भी क्या कर देंगे हम, उस गुड्स का सप्लाई को भी क्या कर देंगे, डिक्रीज कर देंगे। क्लियर। तो ये जो मेरा प्राइस इंक्रीज होने के वजह से मेरा सप्लाई इंक्रीज हुआ, इसी को बोलते हैं extension in supply, extension in supply. और अगर प्राइस डिक्रीज होने के वजह से मेरा जो सप्लाई डिक्रीज हुआ, इसको बोलते हैं हम लोग construction in supply, construction in supply. और दूसरी ओर प्राइस का कोई लेना देना नहीं था, याद रखना प्राइस चेंज नहीं हुआ है, प्राइस जो है वो अनचेंज है, प्राइस अनचेंज है, प्राइस में कोई चेंजेस नहीं आया। प्राइस को छोड़ के अदर थिंग्स, प्राइस को छोड़ करके अदर थिंग्स यानी गुड्स के, गुड्स को इफेक्ट करने वाला जो बाकी चीज है उसमें चेंजेज आ रहा है। प्राइस सेम है, प्राइस को छोड़ के बाकी सब चीज चेंज हुआ। जैसे कि नॉर्मल ये समझ लो प्राइस उतना ही है, प्राइस क्या है, कांस्टेंट है, मान लो प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन फिर भी कीमत उतना ही है, लेकिन फिर भी उसका सप्लाई इंक्रीज हो गया। क्या हो गया भाई, सप्लाई उसका इंक्रीज हो गया। या तो फिर ऐसे भी हो सकता है कि कीमत नहीं बदला, कीमत उतना ही है, कीमत में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन उस गुड्स का सप्लाई क्या हो गया, उस गुड्स का सप्लाई डिक्रीज हो गया, उस गुड्स का सप्लाई डिक्रीज हो गया। अगर कीमत उतना ही है लेकिन फिर भी उसका सप्लाई बढ़ गया तो इसी को बोलते हैं इंक्रीज इन सप्लाई। क्या बोलते हैं उसको, इंक्रीज इन सप्लाई। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, इंक्रीज इन सप्लाई। इसको हम लोग बोलेंगे इंक्रीज इन सप्लाई। और अगर increase supply, increase in supply, और अगर मेरा कीमत उतना ही है लेकिन मेरा सप्लाई घट गया तो इसको हम लोग बोलते हैं decrease in supply, decrease in supply. आया समझ में? तो भाई याद रखना दोनों अलग अलग चीज है, कंस्ट्रक्शन और कंस्ट्रक्शन और मेरा एक्सटेंशन ये प्राइस पे डिपेंड करता है। प्राइस बढ़ा सप्लाई बढ़ा, कंस्ट्रक्शन हुआ, प्राइस घटा सप्लाई घटा, कंस्ट्रक्शन हुआ। लेकिन प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस में कोई चेंजेज नहीं आया, प्राइस में कोई चेंजेज नहीं आया, लेकिन प्राइस उतना ही है लेकिन फिर भी उसका सप्लाई बढ़ गया, इंक्रीज हो गया, तो इंक्रीज इन सप्लाई बोलेंगे, और प्राइस डिक्रीज हो गया तो डिक्रीज इन सप्लाई बोलेंगे। एज इट इज इसको क्वेश्चन में अच्छा से नोट डाउन करके रखो, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगर आपको कभी डाउट होगा कि भाई हमको तो समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार इसको देख लेना, देखते ही आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। हो गया, स्क्रीनशॉट ले लिए, इसको एज इट इज कॉपी में नोट डाउन करके रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। हो गया, चलो अब हम लोग इसी को देखो, वो जो प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस कांस्टेंट होने के वजह से भी सप्लाई चेंज हुआ, उसको बोलते हैं प्राइस सप्लाई जो है वो शिफ्ट हो गया है, या तो वो इंक्रीज हुआ होगा या डिक्रीज हुआ होगा। देखो वही बोल रहे हैं, when there is a change in supply of a commodity due to change in other factors such as income, fashion etcetera other than the price. Price है, प्राइस उतना ही है, प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन उसके सप्लाई में फिर भी चेंज आ गया, तो उसी को हम लोग बोलते हैं शिफ्ट ऑफ सप्लाई। अब या तो शिफ्ट ऑफ सप्लाई आपका इंक्रीज होगा या शिफ्ट ऑफ सप्लाई आपका डिक्रीज होगा। अब इंक्रीज या डिक्रीज का मतलब समझना, इंक्रीज इन सप्लाई का मतलब अभी समझा दिए, प्राइस उतना ही है लेकिन फिर भी उसका सप्लाई को बढ़ा दिया गया, ठीक है। वही बोल रहे हैं, if the supply of a commodity increases when the price of the commodity remains, remains मतलब अनचेंज है, द सेम और द प्राइस ऑफ लो, और प्राइस जो है वो उतना ही है, द सप्लाई द सेम, या तो फिर ऐसे भी बोल सकते हो प्राइस जो है वो घट गया लेकिन सप्लाई फिर भी उतना ही है, तो भी हम लोग इसको बोलते हैं इंक्रीज इन सप्लाई। ये दो टाइप का होगा, इंक्रीज इन सप्लाई दो सिचुएशन में होगा। सबसे पहला सेम प्राइस लो सप्लाई होने, सेम प्राइस मोर सप्लाई होने से, या लेस प्राइस सेम सप्लाई होने से। जैसे अगर मान लो पहले हम बोल रहे हैं कि पेन का दाम तीन रुपया था, पहले पेन का दाम तीन रुपया था, पहले पेन का दाम यहाँ ऊपर समझो, पहले पेन का दाम तीन रुपया था तो सप्लाई तीन करते थे, और अगर पेन का दाम बढ़ के चार रुपया हो गया, पेन का दाम बढ़ के चार रुपया हो गया तो भी सप्लाई तीन ही है। तो देखो ना प्राइस देखो उतना ही है, प्राइस है, इसको हम लोग बोलते हैं सप्लाई क्या हो, एक मिनट रुको, हाँ इसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग बोलते हैं आपका same price more supply, same price, एक minute, supply but the supply increases to four, ओहो सेम सब, सेम प्राइस मोर सप्लाई, ठीक है, इसका सब प्राइस तीन है, ये बढ़ के चार हो गया। देखो प्राइस सेम ही है लेकिन फिर भी सप्लाई क्या हो गया, बढ़ गया। देखो प्राइस सेम ही है लेकिन सप्लाई फिर भी बढ़ गया। Less price same supply, less price same supply का मतलब है कि पहले कीमत मान लो कितना रुपया करके था, तीन रुपया करके था, देखो सप्लाई इसका तीन था, <laughs> तीन रुपया पेन का दाम था, सप्लाई भी तीन था, और जब पेन का कीमत घट के कितना हो गया, दो रुपया हो गया, तो भी इसका सप्लाई कितना है, तीन ही है। तो इसको भी हम लोग बोलते हैं क्या, इंक्रीज इन सप्लाई। देखो तीन रुपया था तो भी तीन था, जब कीमत घट के दो हो गया तो भी सप्लाई कितना है, तीन ही है, यानी कीमत के मुकाबले सप्लाई बढ़ा कि नहीं बढ़ा, बढ़ा, तो इसको बोलते हैं इंक्रीज इन सप्लाई। ठीक, इसी चीज को देखो अभी जो हम चीज समझाएं, यही दोनों चीज को देखो एक टेबल के थ्रू यहाँ पे समझा दिए हैं।
देखो अगर थोड़ा देख पा रहे होंगे तो मैनेज कर लेना थोड़ा सा। सेम प्राइस मोर क्वांटिटी, अगर पहले कीमत तीन रुपया था, सप्लाई भी तीन था, कीमत तीन है लेकिन सप्लाई बढ़ के हो गया चार, ठीक। या less price same quantity supply, पहले कीमत तीन था तो सप्लाई भी तीन होता था, कीमत घट के दो हो गया तो सप्लाई फिर भी तीन है, तो ये कहलाता है इंक्रीज इन सप्लाई, ठीक। अब इसी चीज को देखो यहाँ पे हम लोग ड्राइंग के थ्रू लिखे हैं, ऊपर में जो बताए वो बताए हैं, सेम यही ड्राइंग है। ये पहले वाला सिचुएशन को बताता है ये लाइन, ये दूसरा वाला सिचुएशन को, और देखो ये घट जाएगा, ठीक है, हुआ समझ में। और दूसरा कंडीशन डिक्रीज इन सप्लाई, भाई डिक्रीज इन सप्लाई का मतलब क्या है कि प्राइस उतना ही है लेकिन फिर भी उसका सप्लाई घट गया। देखो बोल रहा है if the supply of a commodity decrease when the price of commodity is the same, और या बोल दो if the price of supply remain the same even the price increases, then it is then this change is called decrease in supply. ये भी आपका दो तरीके का होगा, ये भी दो तरीके का होगा। सबसे पहला सेम प्राइस लेस सप्लाई और दूसरा मोर प्राइस सेम सप्लाई। देखो जैसे मान लो कि पहले जो है आपका पेन का कीमत तीन रुपया करके था तो सप्लाई तीन पेन का करते थे, ठीक है। अब आपका प्राइस जो है वो तीन रुपया है, प्राइस क्या है तीन रुपया, लेकिन आपका सप्लाई घट गया, सप्लाई घट के आप दो पेन कर दिए। देखो कीमत में चेंज नहीं हुआ लेकिन आपका सप्लाई कम हो गया, तो इसी को हम लोग बोलते हैं आपका डिक्रीज इन सप्लाई। या ऐसे समझ लो more price same supply, more price का मतलब है पहले अगर कीमत तीन रुपया था तो सप्लाई भी तीन था, अब प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़ के हो गया चार रुपया, तो आपको तो सप्लाई बढ़ाना चाहिए था, लेकिन आप सप्लाई बढ़ाई नहीं है, सप्लाई को आप तीन ही रखें, तो इसी को हम लोग बोलते हैं डिक्रीज इन सप्लाई, ठीक है। ये भी डिक्रीज इन सप्लाई है और ये भी क्या है, डिक्रीज इन सप्लाई है, ठीक है, आया समझ में। अब देखो इसको भी सेम वही किए हैं, पहले एक टेबल के थ्रू बता दिए हैं। देखो पहला same price less quantity supply, पहले कीमत तीन रुपया था तो सप्लाई भी तीन होता था, कीमत अभी भी तीन है लेकिन सप्लाई को घटा के दो कर दिए, ठीक। या तो फिर more price same quantity supply, पहले कीमत तीन था सप्लाई तीन था, अभी कीमत बढ़ के हो गया चार, अब अगर कीमत चार हो रहा है तो आपको सप्लाई बढ़ाना चाहिए, लेकिन आप सप्लाई अभी भी तीन रखें, तो यही कहलाता है मेरा डिक्रीज इन सप्लाई, ठीक। अब इसी चीज को देखो ये ड्राइंग से यहाँ पे समझा दिए, ठीक है। अब डिफरेंसेस पढ़ना है, डिफरेंसेस किसमें किसमें, डिफरेंसेस पढ़ना है एक्सटेंशन इन सप्लाई और इंक्रीज इन सप्लाई में क्या डिफरेंस होता है, और एक डिफरेंस पढ़ना है हम लोगों को कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई और डिक्रीज इन सप्लाई में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि कई बार इन डिफरेंसेस, इन दोनों के ऊपर डिफरेंस पढ़ना है और इन दोनों के ऊपर, ठीक है। कई बार इन दोनों में से कोई एक डिफरेंस आपके एग्जाम में पूछा जाता है और लास्ट क्वेश्चन होगा, इसके बाद ये चैप्टर खत्म हो जाएगा।
ठीक, चलो तो सबसे पहला डिफरेंस बिटवीन सप्लाई एक्सटेंशन या एक्सपेंशन, यानी एक्सपेंशन इन सप्लाई और इंक्रीज इन सप्लाई। ठीक है, तो भाई हम हमेशा क्या बोलते हैं, जब कभी भी डिफरेंस करने का बारी आएगा डिफरेंस को हमेशा टेबल में बनाना, इससे नंबर आपको ज्यादा मिलेगा। ठीक है, तो डिफरेंस को टेबल में बनाए हैं, लिखे हैं basis, expanding fulfilment. Expanding fulfilment इसका मतलब होता है, ये हम लिखे हैं यहाँ पे आपका एक्सटेंशन इन सप्लाई, ये है हम लोगों का एक्सटेंशन इन सप्लाई, और यहाँ पे है इंक्रीज इन सप्लाई। तो अभी बताएं ना एक्सटेंशन इन सप्लाई कब होगा, इसका मीनिंग सबसे पहले डिफरेंस को हमेशा मीनिंग में लिखा करना ना तो नंबर अच्छा मिलता है। तो सबसे पहला एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई का मतलब क्या होता है, इसका मतलब है कि मेरा प्राइस बढ़ा जिसके वजह से मेरा सप्लाई बढ़ा। इंक्रीज इन सप्लाई का मतलब होता है प्राइस सेम है, प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, प्राइस सेम है लेकिन फिर भी मेरा सप्लाई बढ़ गया, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंक्रीज इन सप्लाई। ठीक है, आगे इसके बाद फैक्टर्स, नेक्स्ट पॉइंट है हम लोगों का फैक्टर्स। फैक्टर्स का मतलब होता है किस चीज का प्रभाव पड़ता है। तो हमको पता है ना एक्सटेंशन इन सप्लाई जो है वो प्राइस पे डिपेंड करता है, प्राइस चेंज होने की वजह से ये होता है। ठीक है, किसके वजह से, प्राइस। और यहाँ प्राइस को छोड़ करके बाकी जो भी अदर थिंग्स है, प्राइस को छोड़ के जो भी चीज सप्लाई को इफेक्ट करता है, प्राइस को छोड़ के जो भी चीज सप्लाई को इफेक्ट करता है, जैसे प्राइस ऑफ ए, आपका price of a substitute goods हो गया, इसके बाद मान लो कि कॉस्ट हो, हो गया, प्रोडक्शन हो गया, टेक्नोलॉजी हो, हो गया, गवर्नमेंट पॉलिसी हो गया, टैक्स हो गया, सब्सिडरी हो गया, इस, इसके बाद प्रोड्यूसर का टेस्ट, इंटरेस्ट, बिहेवियर हो गया, उसका प्रॉफिट कमाने का मार्जिन हो गया, यानी प्राइस को छोड़ के बाकी सब चीज के वजह से इंक्रीज होता है आपका। ठीक है, सप्लाई कर्व हम अभी बताए थे ना, एक्सटेंशन में सप्लाई कर्व ऊपर की ओर भागता है, सप्लाई कर्व अपवर्ड होता है, ऊपर की ओर भागता है, ऊपर की ओर भागता है, और यहाँ क्या होता है, the supply curve shifted to its right, और ये राइट साइड खिसक जाता है। देखो अभी यहाँ पे ड्राइंग से भी यहाँ समझा दे रहे हैं। ठीक है, यहाँ देखो सप्लाई कर्व ऊपर की ओर भाग रहा है, देखो कहाँ भाग रहा है, ऊपर की ओर भाग रहा है, और ये देखो किधर शिफ्ट हो रहा है, ये आपका राइट ओर शिफ्ट हो गया, देखो राइट ओर शिफ्ट हो गया है, देखो ऐसे ये लेफ्ट हैंड है, ये राइट हैंड है, देखो राइट ओर शिफ्ट हो गया। ठीक है, अभी समझाए थे ना ऊपर में, वही चीज है देखो। ठीक, लास्ट क्वेश्चन, क्या डिफरेंस होता है मेरा कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई और डिक्रीज इन सप्लाई में क्या डिफरेंस होता है? तो देखो भाई कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई, देखो फिर वही बताए हैं, सबसे पहले मीनिंग में बताए हैं। तो सबसे पहला कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई का मतलब क्या होता है, प्राइस कम हुआ, सप्लाई कम हो गया। नॉर्मल जब मेरा प्राइस सप्लाई मेरा कम हो जाता है किसके वजह से, प्राइस कम होने के वजह से, तो उसको बोलते हैं construction in supply. Decrease in supply का मतलब है प्राइस मेरा उतना ही है, प्राइस मेरा सेम है, लेकिन फिर भी मेरा सप्लाई कम हो गया, तो इसको हम लोग बोलते हैं कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई। फैक्टर्स यानी किसके वजह से होता है, तो कंस्ट्रक्शन इन सप्लाई प्राइस के वजह से होता है, प्राइस लो हो जाता है इस वजह से, और डिक्रीज इन सप्लाई प्राइस को छोड़ करके बाकी अदर चीज के वजह से ये चीज आपका लागू होता है। कर्व, अब देखो कंस्ट्रक्शन में कर्व नीचे की ओर गिरता है, here the supply curves operating downwards, नीचे की ओर गिरता है। और यहाँ क्या होता है, लेफ्ट और शिफ्ट हो जाता है। किधर होता है, लेफ्ट और मेरा शिफ्ट हो जाता है। ठीक, देखो इसी को यहाँ पे ड्राइंग के थ्रू दिखा दिए हैं, दिखा दिए हैं। देखो ये ऊपर से नीचे की ओर शिफ्ट हो गया। अभी इस तरीके से ड्राइंग नहीं बताए थे, ऊपर इस तरीके से वाला एक ड्राइंग था ना, नीचे की ओर आया था, वही चीज है। और देखो ये किधर लेफ्ट साइड शिफ्ट हो गया, यानी सप्लाई खसक गया, घट गया सप्लाई। ठीक है, आया समझ में? बस इस चैप्टर में हम लोगों को इतना ही पढ़ना है, इससे ज्यादा हम लोगों को इस चैप्टर में और कुछ भी नहीं पढ़ना है। इतना चीज अगर आप अच्छा से पढ़ लिए हैं तो बस हो गया, इस चैप्टर में आप मास्टर बन गए। इससे ज्यादा आपको एक भी चीज इस चैप्टर के बारे में पढ़ना नहीं है। है समझ में? बस वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है बेझिझक हमको वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछना, हम आपके सारे सवालों का जवाब आपको जरूर देंगे। आप झारखंड बोर्ड के स्टूडेंट हैं, बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, कोई भी आपका स्ट्रीम है, अगर आपका इकोनॉमिक्स है तो हिंदी वालों के लिए सेपरेटली one shot वीडियो आएगा तीस गो, इंग्लिश वालों के लिए सेपरेटली वन तो one shot वीडियो आया है, जाके देखो। हर चैप्टर जो हम पढ़ाए हैं पढ़ो, मेरा पढ़ाया हुआ हर एक चीज एग्जाम में पूछेगा, इससे बाहर से आपको एग्जाम में कुछ नहीं पूछेगा, ना आपको कुछ पढ़ना है। प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो ताकि बाकी स्टूडेंट भी चैनल को सब्सक्राइब कर सके और वो भी पढ़ सके। हम आप लोगों के लिए उतना मेहनत करते हैं, थोड़ा सा आप भी मेरा मदद करो और ज्यादा से ज्यादा चैनल को जरूर शेयर करना और सब्सक्राइब करवाना, ठीक है। चलो बाय, टेक केयर।